नमस्कार, मैं नीता देवलिया उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की ओर से आपका स्वागत करती हूँ। आज की योग की कक्षा में मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। आज के अभ्यासक्रम में प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। प्राणायाम से पूर्व कुछ नियमों को ध्यान में रखें व इनका पालन आपको करना है। यह अभ्यास प्रातःकाल स्वच्छ वातावरण व शांत वातावरण में ही करें। ध्यान रहे, वातावरण में किसी भी प्रकार का प्रदूषण ना हो, तो इसलिए सुबह के समय आप यह अभ्यास कर सकते हैं। यदि संभव ना हो, सूर्यास्त के बाद यह अभ्यास करें। अभ्यास काल के दौरान आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहे। ध्यान रहे, अभ्यास काल के बाद आपको तुरंत भोजन या स्नान नहीं करना है। तापमान सामान्य होने पर ही शरीर का आप भोजन या फिर स्नान कर सकते हैं। इसके लिए आपको आधा या एक घंटे का समय देना है। तो आइए प्राणायाम की चर्चा करते हुए इनके अभ्यासों को हम करेंगे। प्राणायाम में डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स के साथ आपको इनहेलेशन, एक्सहेलेशन करवाया जाएगा, जिनकी विधि आपको बताई जाएगी। प्राणायाम के अभ्यास से प्राणों का विस्तार होता है, तो इस क्रिया को हम करेंगे। प्राणायाम में चार बातें आपको ध्यान में रखते हुए अभ्यास करना है। पहला है आपका पूरक श्वास भरना, रेचक श्वास छोड़ना, कुंभक जो दो प्रकार से किया जाएगा, अर्थात श्वास रोकना, अंतः कुंभक अंदर सांस रोकेंगे, बाह्य कुंभक श्वास को बाहर ही रोकेंगे। तो इन्हीं पहलुओं को ध्यान में रखते हुए आज हम दो प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। पहला प्राणायाम आपका शीतकारी प्राणायाम, दूसरा प्राणायाम भ्रामरी प्राणायाम। तो आइए किस प्रकार से आपको करना है शीतली प्राणायाम, किस प्रकार से आपको करना है भ्रामरी प्राणायाम, इनकी सावधानियां, इनके लाभ क्या-क्या हैं, इन सारी बातों को जानते हुए हम कक्षा प्रारंभ करें। प्राणायाम के अभ्यास के लिए किसी भी ध्यानात्मक आसन की स्थिति में आएं। आप किसी भी सहज स्थिति में किसी भी आसन में आ सकते हैं। पद्मासन की स्थिति है ये। धीरे से दोनों हाथों को घुटनों के ऊपर रखते हुए चिन्ह मुद्रा की स्थिति में लेकर आएं। प्राणायाम के दौरान आपकी कमर व गर्दन सीधी रहे, आंखें सहजतापूर्वक बंद। पहला अभ्यास हम करेंगे शीतकारी प्राणायाम का। नाम से प्रतीत होता है शीतकारी, शीतलता प्रदान करने वाला। सी की आवाज के साथ इसका अभ्यास किया जाता है। किस प्रकार करना है देखेंगे। दोनों दांतों को आपस में मिलाते हुए होठों को खोल लें। जीभ को ऊपर की ओर घुमाते हुए तले पर लगा लें।
अपर पैलेट पर लगाते हुए धीरे से श्वास को आपको मुंह से अंदर खींचनी है। सी की आवाज़ के साथ धीरे से मुंह बंद करते हुए सामान्य प्रश्वास दोनों नासिकाओं द्वारा पुनः अभ्यास करेंगे। तीन से पांच चक्र पूरे करेंगे। ध्यान रहे, श्वास आपको नासिका द्वारा ही छोड़नी है। पुनः श्वास भरते हुए होठों को खोलना है। दोनों दांतों को आपस में मिलाते हुए जीभ को ऊपर की ओर मोड़ते हुए सी की आवाज़ के साथ ही श्वास भरनी है। तीसरा राउंड हमने किया। चौथा चक्र करेंगे। आप चाहें तो इसमें अंतर कुंभक का भी अभ्यास कर सकते हैं। प्रारंभिक स्थिति में आपको इसी प्रकार अभ्यास करना है। अंतिम अभ्यास करेंगे शीतकारी प्राणायाम का। सी की आवाज़ के साथ श्वास को मुंह खोलते हुए, दांतों को आपस में मिलाते हुए, जीभ को घुमाते हुए प्रारंभ करें। धीरे से मुंह बंद करते हुए सामान्य स्थिति में श्वास छोड़नी है। अभ्यास को विराम देंगे। ध्यान रहे, शुरुआत में आपको बिना कुंभक के ही अभ्यास करना है। धीरे धीरे अभ्यस्त होने के बाद आप अंतः कुंभक का अभ्यास करेंगे, फिर बाह्य कुंभक के अभ्यास करेंगे। हर चक्र के बाद बाह्य कुंभक का भी अभ्यास करेंगे व साथ ही बंधों का अभ्यास करते हैं। यह उच्चतर स्तर का अभ्यास है। प्रारंभिक स्थिति में आपको इसी प्रकार करना है। वह धीरे धीरे अभ्यास के क्रम को बढ़ाया जाएगा, स्तर को बढ़ाया जाएगा। ध्यान रहे, अंतिम चक्र हम करेंगे। एक चक्र को पूरा करेंगे बंधों के साथ, अंतर्कुंभक के साथ प्रारंभ करेंगे। पुनः होठों को खोलते हुए, दांतों को आपस में मिलाते हुए, जीभ को ऊपरी तालु के साथ लगाते हुए श्वास को अंदर खींचें। सी की आवाज के साथ श्वास को अंदर भरें।
अंदर रोकें, धीरे से मूल बंद, मूलाधार भाग का संकुचन, जालंधर बंद, कंठ का संकुचन करते हुए चिन को छाती के साथ लगाएँ। कंठ की मांसपेशियों का पूरा संकुचन जिससे वायु अंदर या बाहर ना जाए। यथासंभव जितनी देर आप इस स्थिति में रुक सकते हैं रुकेंगे। धीरे से वापस आने के लिए मूल बंद हटाएँ, जालंधर बंद हटाएँ। सामान्य स्थिति में आते हुए श्वास छोड़ेंगे दोनों नासिकाओं द्वारा। यदि आप सहज महसूस कर रहे हैं, धीरे धीरे इसी के साथ श्वास छोड़ते हुए बाह्य कुंभक आप कर सकते हैं। अभ्यास करेंगे। मूल बंद लगाएँ, जालंधर बंद, चिबुक को छाती में मिलाते हुए मूलाधार भाग के मांसपेशियों का संकुचन, कंठ भाग के मांसपेशियों का संकुचन। यथासंभव होल्ड करेंगे। वापस आने के लिए मूल बंद हटाएँ, जालंधर बंद हटाएँ। इसी क्रम में आप धीरे-धीरे चक्रों को बढ़ा सकते हैं। अभ्यास को विराम देते हुए धीरे से अपनी पूरी सजगता अपने श्वास प्रश्वास के प्रति रखें। अभ्यास के दौरान आपने महसूस किया होगा श्वास लेते हुए पूरी शीतलता आप छाती प्रदेश तक महसूस कर रहे थे। तो आइए शीतकारी प्राणायाम के अभ्यास के बाद इनके लाभों को जानें। यह अभ्यास शरीर में प्राण के प्रवाह को बढ़ाकर शारीरिक व मानसिक शांति प्रदान करता है। उच्च रक्तचाप व अम्ल की समस्या को कम करने में सहायक है। इसके अभ्यास से दांत व जबड़े स्वस्थ बनते हैं। साथ ही कुछ सावधानियाँ हमें ध्यान में रखनी है। जिन्हें दांतों की समस्या है उन्हें यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। निम्न रक्तचाप, श्वसन रोग व कब्ज की समस्या में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। वातावरण ठंडा होने पर या सर्दियों में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। इसी के साथ अपने आप को अगले अभ्यास के लिए तैयार करेंगे। शारीरिक व मानसिक रूप से अगले अभ्यास के लिए तैयार करें। भ्रामरी प्राणायाम।
भ्रामरी प्राणायाम के लिए दोनों हाथों की स्थिति को सामान्य अवस्था में लेकर आएं। चिन्ह मुद्रा हटाते हुए किस प्रकार से करना है एक बार आप जान लें। अपनी तर्जनी उंगली से दोनों कानों को आपको बंद करना है। अभी आप बंद नहीं करेंगे, एक बार आपको सुनना है अभ्यास, फिर आप करेंगे। आपको कानों को इस प्रकार बंद करना है कि बाहर की कोई आवाज़ आपके कानों तक ना आए। इस अभ्यास के दौरान आपको श्वास भरनी है लंबी व गहरी। पुनः श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन करनी है, वाइब्रेशंस महसूस करनी है। अभ्यास प्रारंभ करेंगे कानों को बंद करते हुए। लंबी गहरी श्वास लें। श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन, भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास। पुनः लंबी गहरी श्वास लें व श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन करें। पुनः अभ्यास करेंगे। श्वास भरते हुए लंबी व गहरी श्वास लें। श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन करें। अंतिम चक्र पूरा करें। अंतिम चक्र पूरा करें। श्वास भरते हुए लंबी व गहरी श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन। अभ्यास को विराम दें। सामान्य स्थिति में आ जाएं। दोनों हाथों को रिलीज करते हुए घुटनों के ऊपर रख लें। अभ्यास दृढ़ होने के बाद आप अंतः कुंभक का अभ्यास भी इसमें कर सकते हैं।
प्रारंभ करेंगे। कुंभक के साथ, अंतः कुंभक व बाह्य कुंभक के साथ भ्रामरी प्राणायाम। यह नाद योग की साधना के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। आपका पूरा ध्यान तरंगों पर भ्रमर के समान जो आप ध्वनि उत्पन्न कर रहे हैं उस पर रहेगा। एक चक्र अंतः कुंभक के साथ हम करेंगे। धीरे से पुनः दोनों हाथों को ऊपर उठाते हुए कोहनियों के कंधों के समानांतर फैलाएं। तर्जनी उंगली से दोनों कानों को बंद करें। लंबी गहरी श्वास भरें। श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान आपको गुंजन करनी है, उससे पहले अंतः कुंभक का अभ्यास करेंगे। श्वास को भीतर ही रोकते हुए यदि आप सहज महसूस करें, इसी में मूल बंध व जालंधर बंध का अभ्यास भी कर सकते हैं। धीरे से जितनी देर संभव हो सके स्थिति में रुकेंगे। वापस आने के लिए मूल बंध हटाएं, जालंधर बंध हटाएं व पुनः श्वास छोड़ते हुए भ्रमर के समान गुंजन करें। लंबी गहरी श्वास भरें। श्वास छोड़ते हुए पुनः हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएं। घुटनों के ऊपर रखते हुए चिन्ह मुद्रा में रखें। आंखें सहजतापूर्वक बंद। भ्रामरी प्राणायाम के अभ्यास के बाद आइए इनके लाभों की चर्चा करें। यह अभ्यास तनाव व क्रोध को कम करके मन को शांत करता है, अनिद्रा को दूर करता है व रक्त के दबाव को कम करता है। यह अभ्यास आवाज़ को सुधार कर उसे मजबूत बनाता है। गले के रोगों को भी यह अभ्यास दूर करता है। अभ्यास के दौरान कुछ सावधानियां हमें ध्यान में रखनी है। यह अभ्यास लेटकर नहीं करना चाहिए। कान में किसी भी प्रकार का संक्रमण होने पर अभ्यास रोक देना चाहिए व संक्रमण ठीक होने पर ही इसका अभ्यास करना चाहिए। हृदय रोगियों को सावधानी पूर्वक इसका अभ्यास करना चाहिए व उच्च रक्तचाप के व्यक्तियों को भी सावधानी पूर्वक करना चाहिए। इन व्यक्तियों को बंधों व कुंभक का अभ्यास नहीं करना चाहिए। तो आइए धीरे-धीरे अभ्यास के प्रभावों को आपने महसूस किया।
इस ऊर्जा को अपने पूरे शरीर में मस्तिष्क प्रदेश पर महसूस करें। आपने शीतकारी प्राणायाम व भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास किया। इससे उत्पन्न ऊर्जा को अपने रोम रोम में महसूस करें। पुनः श्वास प्रश्वास के प्रति सजग बनते हुए दोनों हाथों को सामान्य स्थिति में लाते हुए आपस में मिलाएं। तेजी के साथ रब करें। हथेलियों को गर्म करें। ऊर्जा उत्पन्न करें। धीरे से आंखों पर रखें, चेहरे पर लगाएं, पूरे शरीर पर लगाएं। पुनः दोनों हथेलियों को रब करते हुए आंखों पर रखें। ध्यान रहे, आंखें हथेलियों के भीतर ही खोलें। दोनों हथेलियों को हटाते हुए नीचे की ओर देखें, सामने की ओर देखते हुए पद्मासन को रिलीज करें या जिस किसी भी आसन में आप हैं। वापस आएं। दंडासन की स्थिति में दोनों पैरों को फैलाते हुए आपस में दूरी रखें। हाथों को पीछे की ओर लेकर जाएं। कमर को विश्राम दें। आंखें सहजतापूर्वक बंद। प्राणायाम के अभ्यास के बाद तुरंत ना उठें, कुछ देर विश्राम करें।